नमस्कार वैसे हम सभी जानते हैं कि हनुमान जी ब्रह्मचारी है और उनका कभी विवा नहीं हुआ था लेकिन पराशर सहिता में एक कता है जिसमें विश्यस परिस्तिति में हनुमान जी का विवा हुआ था और विवा हुआ था फिर भी वो ब्रह्मचारी रहे और इसका साखसात उधारन आपको मिलेगा तेलंगाना राज्य के खंबम जिल्ले में जहां हनुमान जी अपनी पत्नी सूवर्चला सहित विराजमान है और वो कता क्या है अभी अपन जहनें दे एक बार परासरः जिश्य ने इस कता में बताया कि हनुमान जी ने सूल्य देवताओं को अपना गुरू बनाया था गुरू इसलिए बनाया था कि हनुमान जी को नो विद्याओं सूल्य देव से प्राप्त करनी थी और उन विद्याओं से हनुमान जी बलसाली बनना चाते थे तो सुर्य देव ने नो विद्याएं हनुमान जी को सिखानी शुरू की थी जब पाँच विद्याएं हनुमान जी को सुर्य देव सिखा चुके थे तब उसके बाद में चार विद्याएं सीखने में हनुमान जी को अरचन आने लगी क्यों? क्योंकि वो चार विद्याएं सीखने के लिए हनुमान जी को विवा करना पड़ेगा अब हनुमान जी के सामने समस्या ये उत्पन हुई कि वो विवा किस्या करे इस समस्या को दूर किया सूर्य देव ताने सूर्य देव ने अपने बेटी सू वर्चला से हनुमान जी का विवा का प्रस्ताव रखा सू वर्चला भी एक महान तपस्मिनी थी फिर हनुमान जी ने सू वर्चला से विवा किया और हनुमान जी ने वो चार विद्याएं प्राप्त की और ब्रह्मचारी रहे इधर सुवर्चला ने भी साधी करके तपश्चा में लीन हो गई और इस प्रकार हनुमान जी का जो ब्रह्मचारी का व्रत था वो व्रत्मीनी तूटा और विवाब भी हो गया और इधर हनुमान जिने जो नुवित्धें प्राप्त करनी थी सूरीदेव से वो भी प्राप्त कर ली इसी के साथ आज यहीं मेरे वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताके आने वेले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे बहल झाल झाल